subscribe कीजिए Fk guru channel को और बेल आइकन को भी दबा दीजिए हमारे लेटेस्ट वीडियो देखने के लिए। चलिए दोस्तों, हम आगे चलते हैं।
हेलो दोस्तों, आप देख रहे हो Fk guru channel. दोस्तों, इस चैनल को आपने subscribe नहीं किया, जल्दी subscribe कर लीजिए। वीडियो अच्छा लगेगा तो लाइक आप जरूर कीजिएगा। जो अगर आपका सवाल होगा कमेंट करके आप पूछ सकते हैं। आज हम बात करने वाले हैं Barsaat Ke Mausam Mein Bakri ko kaise रखें और खाने में क्या देना है, सूखा चारा देना है या फिर गीला चारा देना है। सूखा चारा में दाना हो गया, सूखा हुआ पत्ती हो गया, फिर साइलेज हो गया, ये सब चीज़ जो सूखा हुआ है जिसे पानी नहीं हो वो चीज़ हो गया। और गीला चारा में जो खेत में हमको जो बोरसीन हो गया, फिर बहुत सा घास उगाया जाता है, सी ओ टू हो गया, बहुत सा घास जो हो, या फिर आप चरनी पर यानी चराने के लिए ले जाते हैं, तो वो सब चीज़ जो बरसात के टाइम में आपको देना है या नहीं देना, इस पर हम बात करेंगे। सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि आपको सबसे पहले ध्यान देना है कि बरसात के मौसम में आपको गीला चारा बहुत ही कम खिलाना है, बहुत, यानी समझिए कि बहुत कम खिलाना है आपको। ज़्यादा आपको ध्यान देना सूखा चारा पे, क्योंकि बरसात में ही बकरी को सबसे ज़्यादा बीमारी होती है, क्योंकि वो गीला चारा खाएगा, ज़्यादा पानी उसमें रहता है, उसके बाद से फिर ज़मीन पर वो बैठती है तो उसमें उसको पानी थोड़ा सा सोखता है। तो ये सब चीज़ पे आपको ध्यान देना है। उसके बाद अगर आप मान लीजिए अगर बरसात के मौसम में ठंडी पड़ रही है, नहीं होता है लास्ट सीजन में जब ठंडा आने वाला होता है उस समय ठंड पड़ रहा है, तो उसमें आप बाजरा दे सकते हैं, या फिर शुरू जो गर्मी खत्म होती है बरसात चालू होता है उसमें आप जौ दे सकते हैं। उससे क्या होगा, उसका बॉडी का टेम्परेचर जो मेंटेन रहता है। खास करके ये बड़े नस्ल की बकरी, सिरोही हो गया, सोजत हो गया, बारबरी हो गया, यानी जितनी ये बड़ी नस्ल की बकरी है इस पर आप खास करके जो देसी बकरी है बिहार व यूपी में या जो भी देखते हैं देसी बकरी, उनको चलता है, क्योंकि उनको उतना बीमारी नहीं होता है और थोड़ा मोड़ा वो बीमारी सहने का भी उनका पूरा ये रहता है। ये सब चीज़ पर आपको ध्यान देना है। और ख़ास करके आप खाने पीने पे बहुत ही ध्यान देना है, बकरी को रखने पर ध्यान देखना है, फार्म की सफाई होनी चाहिए बराबर, उस पर ध्यान देना है आपको। पानी नहीं नीचे लगना चाहिए, मक्खी नहीं आना चाहिए, ये सब चीज़ पे बहुत ही ध्यान देना है आपको। खाना ही सबसे, क्योंकि पेट अगर बकरी का सही रहेगा तो बाकी सभी सही रहेगा। तो ये सब चीज़ आप ध्यान में डाल लीजिए, क्योंकि आपको बरसात के मौसम में जो भी बीमारी होता है बकरी को, उससे आपको बचाना है। बरसात में अगर सफल हो गए तो फिर आप और भी सीजन में आप बकरी पालन आप आगे बढ़ सकते हैं। बच्चा पर भी बहुत ज़्यादा खास करके ध्यान देना है, इसलिए बोल रहा हूँ गीला चारा आप खास कर नहीं ध्यान दीजिएगा। सूखा पत्ता हो आप दे सकते हैं, साइलेज दे सकते हैं, या फिर दाना। और खिलाने का टाइम जो दाना अगर खास करके कोशिश कीजिए कि शाम के टाइम में दें, क्योंकि रात में फिर वो क्या होता है, उसको जो मुँह चलाता रहता है देखते हैं, उससे रात भर उसको पाचन पचाएगी अपने आप दाना को। दिन में आप पत्ता दे सकते हैं, सूखा हुआ होगा सुबह दस बजे नौ बजे, उसके बाद शाम को एक बार दे सकते हैं।